ये लो बन गयो गड़मा गड़म पकोड़े अम्मा कितनो सुन्दर दिख रहो है हाँ बिटिया बस अब कस्टमर आ जाए सुन्यो जी आज हमका पकोड़ो खानो है वो भी बढ़ियों बालो होटल में होटल में पकोड़ी नहीं मिलतो है चलियो हम तुमका भाबी के पकोड़ो खिलाते हैं भाबी दुई प्लेट पकोड़ो लगाई दो हाँ अभी देतो है आंटी खाओ मेरी अम्मा बहुत टेस्टी पकोड़ा बनाती है लाइयो विटिया मम्मी तुम यहां पकोड़े खा रही हो मैं अभी खाऊंगा तुम दोनों यहां केसे आ गयो हम तो तुम दोनों को घर में बंद करके आयो थे ना मम्मी बहुआ पर्चान कर रहा था बाहर जाने के लिए इसलिए मैं दर्वाजा तोरके बहुआ को बहार ले आया यह लो पक्रो मम्मी पकोड़ा इका सारे पकोड़े खा गयो पकोड़े बाली एक पलेट और पकोड़े लगाई दो हाँ अभी देतो हैं आंटी ये लो पकोड़े यह पकोड़े तो मैं खाऊंगा तू ले लिया यह तू आंटी का था तू तो तिरा क्या ज़ा रहा है ममी मैं खा लू खा लिए हम दूसरों ले लिय तो है एक प्लेट और पकोडा बनाई दो पकोडा आल खा चुप पकोडा आल खा ये लियो जी पकड़ियो ही सैतान को बर्णाई तो हमका खायन ही नहीं देगा अड़े मुन्ना तो हमड़ा ही पकोडा खा जाएगा विटिया थोड़ देर मुन्ना को पकरो पकोडा पकोडा हम भी का पकोडा और पकोडा खाएगा बहुआ आंटी एक पलेट पकोडा और दे दू बहुआ को नहीं हमरो बहुआ बिमार पर जाएगा ज्यादा पकोड़े खाकर चलो बताईयो कितने पैसे हुआ तुमरो हो गयो पूरो चार सो रुपईया का चार सो कही रेट है पूछो अंकल से ये तो रोज आते हैं पकोडा खाने का तुम रोज आवा थो यहां अड़े नाही नाही कभी-कभी आ जातो हैं कभी-कभी नहीं अंकल रोज-रोज आते हो और पैसा भी ज़्यादा देते हो रेट से चुप रही हो बिटिया वरनाम अगला दिन से आने लाइक नाहीं बचेंगे अच्छा ऐसी बात है अंकल तो मैं आंटी को जूट बोल देती हूं आंटी अंकल तो पहली बर आए हैं मेरी दुकान में है ना अंकल हाँ हाँ बीटिया यह देखियो विश्वास हो गयो ना हाल तुम्हें सक्करत रहा थो हम पर बेपकूप